मोधी जी आपको News18 Network को यह exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुवात में हमारे सांग हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं एक महराश्चा के anchor हैं दूसरे हमारे करनाटका के editor हैं यह दो states अहम हैं इस चुनाव में तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल भी आपसे करेंगे शुरू करते हैं पहला सवाल सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटका और महराश्चा को भी जोर दिया है तो एक पकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग अलग इंटरू देता तो शायद मुझे और जादा टाइब देरा पड़ता बहुत दनिवाद स्वागत है आपका नेट्वर केटिएटिंग से पहला सवाल मोदी जी हम लोग पूरे देश का ब्रहमन कर रहे हैं इधर दर जा रहे हैं, हम लोग साउथ में थे, बिहार गए और भी महराश्य में भी थे तो हर जगे ये देखा गया है कि चाहे विपक्ष से बात करें, चाहे आपके उमीदवारों से बात करें लोग कहते हैं कि जब मोदी जी यहां आएंगे तो सब कुछ बदल जाएगा, अभी कुछ नहीं कह सकते हैं मोदी जी आएंगे तो हो सकता है सूइप हो जाए, हो सकता है सीप निकल जाए तो क्या 2024 के इस चुनाव को हम नरेंद्र मोदी पर एक रेफरेंडम की तरह देख सकते हैं, जन्मत संग्रह की तरह देख सकते हैं? अब ये तो सारा खेल मेडिया के लोकों का होता है, किस समय किस प्रकार से अनालिसिस करना, लेकि मैं इतना कहूंगा, कि मैं कोई चुनाव के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूं, अब मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे, तो एवरेज, फ्राइडे, सेटेडे, संडे, मैं हंदुस्तान के किसे ने किसी कौने में गया हूं, जनता के बीच में रहा हूं, और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है, और चुनाव में मैं मानता हूं कि लोकतंतर का उत्सब ऐसा है, कि सभी राजनितिक दलों का कर्तब हैं, कि जादा से जादा लोकों क जाकर के एक प्रकार से प्रशिक्षन का काम होना चाहिए, सम्वाद होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक शेत्र के कारकरता के रहते हैं, चुनाव या न हो, मैं इसे अपना कर्त व्यमानता हूँ, और इसलिए में जाता हूँ, जहां तक यह दो फेस का सवाल है, मैंने ऐसा जर्शा बर्फन, बहुत कम चुनाव में देखा है, जो मैं इस बार देख रहा हूँ, एक प्रकारची चुनाव जनता जनार्दन लट रही है, सुशासन के लिए लट रही है, अपने सपनों को साकार करने के लिए लट रही है, ऐसा मुझे लगता है, मैं तो साइद एक निमित हूँ, इस बार मेरा जरा ज्यादा उत्सा है लोगों के भी जाने का हूँ, और पहरे के तुलना में साइद में ज्यादा बार जाना भी चाहता हूँ, इसलिए कि जो जनता जनार्दन इतने उमंग उत्सा के साथ इतने बड़ यह मुझे अपना करता भी लगता है, और मैं देखता था जो फर्स राउंड हुआ, मैंने किसी दोस्तों को कहा था कि पहले राउंड में यह हमारे खिलाब जो लोग मोर्चा लगा रहे हैं, मैं बैठे की कोसिज कर रहे हैं, पहले राउंड में वो पस्त हो गए और कल मैं दूसरे राउंड में यह द्वस्त हो चुके हैं, यहने पहले लोगों ने पस्त कर दिया, अब द्वस्त कर दिया। आजिस्थान में एक रैली में, एक कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक्ट अटाक किया, आपने यह तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि यह वेल्ड दिस्ट्रिब्यूट करना चाहते हैं, यह पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापुंजी है, किसके पा इतना सोना है, सिल्वर है, चांदी है, और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बाट देना चाहते हैं, क्या यह थ्रेट इतना रियल है, क्या आपको ऐसा दिखता है? मुझे रधा है, शायद आपकी टीम ने मेरा पुरा केम्पेन को ट्रेक नहीं किया है, यह शायद विकास की बहुत सी बाते हैं अशे हैं जिसको शायद टी आरपी के हिसाब से बैठता नहीं होगा, लेकिन आपने देखा होगा, मेरा पूरा एलेक्षन केम्पेन दो चीजों पर पहिंद्रीत है, एक हमने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में यह सरकार में, वो यह है कि लास्ट माइल डिलिवरी यह हमारी विशेस्ता है, नीतिया तो सरकार कोई सरकार बुरा करने लिए तो आती नहीं है, अच्छा करना चाहती है, कुछ लोगों अच्छा करना आता है, कुछ लोग अच्छा होने का इंतजार करते हैं, मैं ऐसा हूँ कि मैहनत करके जो अच्छा हो करूँ, मेरा हमेशा ऐसा रहा है, अब देखिए, मैं चुनाव में लगातार बोल रहा हूँ, कि हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाएं, मैं इतना लोगों को कहता हूँ, कि आप इस चुनावा प्रेतार में जाएं, तो मेरी मदद करें, कि जुसके घर बनाना भी छूट गया हूँ, हर को मैं इक तो निकलेंगे, उनकी सुची में भेजो ता कि जैसे ही मेरा ती तीन करोड घर और मैं बनाना चाहता हूँ, अब आईश्वान भारत योजना, दुनिया के सबसे बड़ी हैं, हेल्ट इंशॉरंस और हेल्ट एशॉरंस की स्कीम है यह, पच्पन करोड लोगों को इलाज का भरोसा, कि अब आपको मोदी हैं, मोदी की सरकार हैं, पाँच ला इस बार हमने मैनिफेस्टर में कहा है, कि किसी भी वर्ग का, किसी भी समाज का, किसी भी बैक्ग्राउंड का व्यक्ति क्यों न हो, जिस भी परिवार में, सत्तर से उपर के आईउ कि जो भी व्यक्ति होंगे, पूरुस्तरी सब, उन सब को हम यह, पाँच लाग शुपय तक मोप देलाज की सुविदा देंगे, इत पर हमने मैनिफेस्टर में यह भी कहा है, कि जो आशा वर्कर हैं, आंगनवाडी वर्कर हैं, उनको हम इसका बेनिफेट देंगे, ट्रांस जेंडर जितने भी हैं, किसी भी आईए कि क्यों न हो, हम उनको बेनिफेट देंगे, तो य प्राइवेट थे, लूट लिया रापो राप, गरीबों के नाम पर लूटा गया, लेकिन भामारे देश की बेंके खस्ताहार हो गई, आधे से अधीक आबादी ऐसी थी टी गरीबों के नाम पर बेंक तो लिया डिक बेंक खाता नहीं कि जा इंगने आ कर के बावण करोड बैंक के खाते खोले और उसका सबसे बड़ा मैंने फाइदा उटाया है खाते खोल कर गे आंकडा नहीं किया मैंने जंधन आधार और मुबाई इस ट्रीनिटी को लेकर के डायरेक्ट बेनिफित ट्रांसफर च्छतीस लाग करोड रुपिये आंकडा बहुत बड़ा होता है ज बड़ा करोड रुपिये डारेक्ट बेनिफित ट्रांसफर लोको के खाते में गई अगर मैंने बेंक खाते ना खुले होते तो इनका अप्राइदा इंक्रुजन इस दुनिया में पुरी दुनिया में एक साल में जितने अकांट फिलते होंगे उसे ज्यादा काम हमारे आज 14 करोड ग्रामेड परिवारों को नल से जल पहुचा है अब ये सारे का हमें 25 करोड लोग गरीबी से बार ऐसे ही नहीं आए जी हमने उनको इतना ससक्त बनाए और मेरी स्टैटेगी यह है कि हम गरीब को इतनी ताकत दें इतनी ताकत दें कि गरीब खुद गरीबी को प परास करता है उसके बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना यह संकर्प बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फायता है 25 करोड लोग गरीबी से बाहर आए बहुत बड़ा एची मैट आई जी दुनिया इसकी तारीक पर रही है और यह एक मोडेल ब आप देखें दोजार चाहुदा के पहले क्या हो था दोजार चाहुदा के पहले आपके सारे मिडिया मेले निकाल दीजिए फ्रेजाइल फाइव यही एडलाइन होता था आज हम वाइबरेंट एकॉनोंवी बन गए है आएमेफ ने दुनिया के एक सो पचाथ देशों का सम जिसमें चाहिना भी हैं हिंदुस्तान भी हैं जिसको हम कहें कि डेवलोपिंग कंट्री है यह जो इमर्जंग इमर्जिंग एकॉनोमी वाले देश हैं ऐसो का एक सभूं का उनको क्लाशिफाइ करके उन्हों उसका अनालिसिस किया बड़ा इंटर्स्टिंग अने एक पकार स यह इंडिया का पियर गूप हम कह सकते हैं अब देखे क्या अनालिस हैं 1998 इंडिया पर कैपिटा जीडिप इस पियर गूप से 30 प्रतीशत के आस पास थी जहने पूरा ही देशों का थे से उससमें अटर्जी की सरकार थी अने 98 में अटर्जी की सरकार थी 98 से 2004 अटर्जी के अपने कारखल में यह 30 प्रसंड को 35 प्रसंड ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रेशिवा लेकिन दुरभागे देखेंजी 2004 में यह सब खिचडी कंपनी आ गई और खिचडी कंपनी ने अटर्जी की महानत जोधिस प पानी फेर दिया 35 प्रसंड को 30 पर ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंट्रीश ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीए की सरकार में भारत डेवलप गी वर्ल की अपेशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल गया लेकिन 2014 में हमाई सरकार बनने के बाद 2019 तक में आपको खुशी हो गया हम 30 पर से 37 पर पहुँचा दिया और 24 तक मैं जब पहुचा हूँ यह मामला 42 परसंट पहुच गया है याने 30 छोड़ा था हम 42 ले और यह हाईर स्ट्राइज याने हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप दस साल के कालखंड ने इंफ्लेशन को भी ले जो महंगाई खितनी चर्चा करते ने तो यह दस साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखंड रहा है यह इतना सारा जो कहता हूं और हकिरकत के अधार पर कहता हूं पर कफोर परीशन करने के बाद एक्षिव किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जूड गए है उसके बावजुद भी मोधी का कहता है पोचिव कैफ है यह तो ट्रेलर है बुझे तो और आगे जा है और नहीं नहीं आकांग शाहिए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूं देश को लेकर के और कॉंग्रेस ना जहां तक मैनिफेस्टों है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों यह कोई शोपिस के लिए होते है क सच मुझ में ते मिडिया का काम है कि हरे कुलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों की बारी की से जांच परताल कहें मैं इंतजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था मैं को आज करनी रहा कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता ह कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएंगे तिक पता नहीं अब उनकी घस्तरता कोछ और है मैनिफेस्टों मैं उनकी तरब से जो परोशा गया उतनों गुड़ी गुड़ी अब मुझे सच्चाई लेकर जाना पड़े है मैंने काफी दस दिन इतजार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको कोई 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 को कि निस्पक तरिए सा आता है तो अच्छा है आखिर कर मुझे मजबूरन ये सच्चाईया लेकर के आने पड़ी आथी दैक्सरीन ने इंटेव दें चाईया आहां तो ठीडिटेशन कि वाद ठाक्स आपकी प्र्टीम अब मैं विकास और विरासत के बाद कर आए अब मैं अर्वें लुट करते है तो बहु करते हैं तो आर वेलिदीटुशन कि ज़ टाते हैं और उनके आज-चाज का मेरी जिम्मेवरी, मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है, कि मैं देश वास्यों को बताओं, कि भी ये इस दिशा में ले जा रहे हैं, अब आप तै किजिए, जाना ने जाना, जनता जना जनान का हरता है, लेकिन मेरा दाइत्व बनता है, कि तर्थे वाधर पर, तर्थे आधर पर, उनकी हकिकों तो ग्यातार पर मुझे बताना चाहिए, वो मैं बता रहा हूँ. जब हम अपने लोग पुरा बचाते हैं अपने फैमली के लिए, जब हम उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे, तो उस पर भी टैक्स लगेगा, और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है, तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को आप करेगी हमारे मैनिफेस्टों में साहब हमने लिएकर के लाइव है, अब उन्हों है कहीं सभूपा छोड़ दिया तो मैं भी वो जनर्रा लेकर गूंगा, ये सवाल आपके मुन में कैसे आजाता है, भारती जनता पर्टी की विचारदारा साहब है जी हम अपनी विचार मोधी जी, राहूल गांधी ने एक बात और कही है, वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक नैशनल एक्सरे कराएंगे, इसी सो जड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाह रहा हूँ, एक नैशनल एक्सरे कराएंगे, बात सिर्फ कास्ट सेंसस की न और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी इंस्टिटूशन में भागिदारी है, और उसके बेसिस पर हम इस पूरे सिस्टम को रिडिस्ट्रिब्यूट करेंगे, इसको आप कैसे दिखते हैं? सबसे पहले तो, इस देश में जो लोग अपने अपनो राजनीती के एक्सपर्ट मानते हैं, जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइत्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जीस परिस्टित्यों का वर्णा आप कर रहे हो, अगर ये सही है, तो सपता साथ पैसर साल तो आपने राज किया भई, ये मुसिबत के जन्म दाता है आप को, और आपने अब तक कि ये बरबादी लाए ही क्यों, पहले उनका जबाप मांगो भई, नमब बन, नमब टू, एक्सर का मटलब क्या हैं जी, मटल अगर किसी अनाच के डिब्वे में किसी महिला ने अपने घहने चपा के रखे हैं, उसको भी एक्सरे किया जाएगा, उनके घहने ले ली जाएंगे, जमीनों का हिसाब किताब किया जाएगा, और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूट करेंगे, ये दुनिया में एक मावववा आदी विचार ने सब किया हुआ है, दुनिया बरबाद हो चुकी है, ये पूरी तरह अर्बन नक्सल को सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करना है, और इसलिए मैनी फैस्टों आने के दस दिन के बाद भी ये जो जमात आए दिन लिख्धा पटी करती है न, उस चूप रही ह तब मिलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि देश को जगाना, कि देखिए आपको लूट ने की ये थरकिव हो रही है, और दूसरा पार्ट है, डॉक्र मनमोहन सिंग की वगर उन्हे हर बार कहा है, कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिकार किसका होगा, तो हिसा करीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्सेस पर है, यह उन्होंने साफ का है, आपने उसको मैनिफेस्टों में भी ये बात पॉइंट आउट की है, कि OBC का OBC रेजर्वेशन का जो है पार्ट लेकर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे, और 2004-2014 के बीच में उन्ह नब्बे के दसक से ये मांग उठी है देश में, समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए, उसके लिए अंदोलन हुए है, नब्बे से पहले, कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिश कर दिया, उसका विरोद किया उसको दबाने की कोशिच की है, यहने नब्बे के पहले कॉंगा दसक है, फिर उनको जितनी भी कमिशन बने, जितनी कमिटिया बनाई, उसके भी रिपोर्ट्स, OBC के विचार के पक्ष में आने लगे, अब उनके से भारोसे कोगी वो नकारते रहे, रिजक करते रहे, दबा जितनी के दसक में उनको लगागे भी अभी कोशिधिध दरा, उनकी वोट बेंग की राजलिक्तिक अनुसर उसको तन दिया जाए, उनlando पहला पाप के लिए, नैटीज के दसक में, उनको नदीज के दसक में, नने धर्म के अधार पर मुसल्मानों को अभी सिगोशी कर दिय यानि देश के OBC को नकारना, उस विचार को दबाना, उस विचार को डिजेक्ट करना, लेकिन राजरीती खातर मुसल्मानों को OBC गोसित कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई, 2004 तक यह प्लान ठप रहा, उनका इरादा पक्का नहीं हुआ, 2004 में उफिराए, तो आते ही आंद्र में मुसलिम को OBC कोटा इस देना ताय का लिया, मामला कोट में जाके उलज गया, अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान मिला हुआ है, भारत के संसद ने दिया है, सम्विधान के मुलभूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है, 27 परसंट सैद लगाने की उन्होंने तहरी करती, डाका डालने की कोशिश की है, 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल की मीटि अब जिए हैंडी सिकी, मन मोहन जी ने बयान पर भात बड़ा हंगाम हो गया है, दो साल कॉंगरेट पूरी चूप रही है, 2009 के गोश्रापत्र में, फिर से इसका जिकर किया, 2011 में, केमिनेट नोट है इसका, 2011 के केमिनेट नोट में, ओभी सिके, 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना, उन्होंने तै किया जी, 2012 यूपी चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फायदा नहीं हुआ, 2012 आंधरा हाइट कर दिया, रद कर दिया, कानूनी जज्जमेंट आ गया, से में गये, सुप्रिम ग़र्ड में गये, वहां भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला, 2014 के गोश्रापतर में भी, दर्व के आधारपन आरक्षण की बाद कही है, जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना, तब तो कोई RSS वाले, BJP वाले संविधान सफा में नहीं थे, ब कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता, दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं, उनका मेनिफेस्ट और मैंने का, इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है, यह मुस्लिम लिगी नीतिया उन्होंने अपना रिशूर के अब यह जो उन्होंने शित्या बनाई है, मुझे बताइए कि देश के लोगों को यह जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं, जिस प्रकार से लोग बापा साब आम्बेट करको, अब बानित करते हैं, SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं, OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे, क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए, मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं, जो कलम के धनी हैं, जो निस्पक्ष हैं, उनका करना चाहित्व बनता हैं, कि ऐसे समय देश को वो एजुकेट करें, सही चीज़े बताएं, कॉंग्रेस का कहना है कि उन्होंने ऐसा स्पेसिफिकली नहीं बोला है, जो कि उन्होंने मैनिफेस्टों में बोला है, उनसे लिखा है कि, इनकरेज और एसिस्ट करेंगे कि उन्होंने बोला है, तो इसको आप कैसे पढ़ते हैं, मितले इनके मैनिफेस्टों को, मुझे पकड़ने की जरूत नहीं है, मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया है, जी, 1990 का हिसाब देखोगे, उसके बाद आप क्या कहोगे मुझे, अब उसे उसमें जरूते हैं, जरूते हैं पड़ती हैं, आपको 1990 से लेकर के डॉक्तर मनमोन सिंग जी के 2009 के बयान तक और सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे, तो आप बिलकुल इस वर से क्या निकालोगे बाई, मैं नहीं निकाल रहा है, हरे को यहीं निकालना पड़े, जब यहां मतलब की यह कहें क और यह जो भागिदारी की बात करते हैं, इंस्ट्यूशन में, कि जाजेज OBC नहीं है, मीडिया में OBC का रेप्रेजेंटेशन काम है, इसको आप कैसे दिखते हैं? अब मुझे बताईए, जो 2014 में हम आए, हमने ऐसी कोई निती बनाई है क्या? जो जिसके कारण किसी को रुकावट हो जाए, तो यह उनके पाप है, उनके पापों को देश भुगत रहा है, अगर उन्होंने सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम किया होता, सच्चे अर्थ में सा माजिक नाय किया होता, वोट बेंक की राजनिती न की होती, तो यह उनको आज इस प्रकार से जूठे कागजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता, मुझे विश्वास है कि दस साल से में जो कर रहा हूँ, सिती एसी आएगी, कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे करकर के देंगे, हर एक को योग जिनाय देंगे, आज हमारे पहले देश की राजपती आदी वैसे कैसे बनीगे, हमारी सोच के काण बनीगे, हमें तीन बार राजपती बनाने का मोकाव आया हूँ, एक बार अटल जी के समय, दो बार मेरे समय, पहली बार हमने किसको बनाया, माइनोरिट को बनाया, अब्दुलकलाम जी को बनाया, मुझे मुका मिला पहला तो किसको बनाया, दलीद को बनाया, दूसरा मुका मिला तो किसको बनाया, आदिवासे महला को बनाया, तो यह हमारे आचरम से पता चलता है कि हमारी सोच के आए. मोधी जी आपने एक बात और कही है और इसको में एक लंबे सवाल से भी जोड़ना चाहता हूँ आपने कहा है कि अगर इनका गटबंधन जो है सरकार बनाएगा तो ये PM बाय रोटेशन होगा ये डिसाइड नहीं कर पा रहे है कि किसको PM बनाएगे तो एक एक साल के लिए सब लोग PM बनेंगे ये डाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडाइडा खुद की पार्टी के अंदर उनी दोका करने के उनकी प्रवुर्ती, वो तो है, इसका मतलब ऐसी फॉर्मुला कॉंग्रेस के दिमाग में होना ये पुरुवन है उसमें, और मैंने अभी कहीं मेडिया में पढ़ा, उनके कोई छोटी से मिटिंग वी ती, मेडिया में पढ़ा किसी के नाम दीजी, कोई तो नाम देना पड़ेगा नहीं और क्रिकेट की टीम होती वोवी केप्टन बताती है, कबड़ी की टीम होती है बोवी केतने बताती है भई आप बताने ही रहो कि तना बड़ा दे देख इसको और कब जांकर भेरों को ऐसे फ़र्मुला बनाई है क कि भैं, वन यर, वन प्रुमुला यह संकर समारू उलट तर रहेगा तो में पूरी न सरकरा कैमिनेट बनाएगा तो भैंस्ट संकर समारव उलत रहेगा लोच्छ कोई जैसे चल सकता है इतना तेस्ञ ह कोई आथ 30 साल तक अस्थिर्ता देखी है, मिली जुली सरकारों का दोर देखा है, आज दुनिया में भारत के प्रतिक विस्वाफ बढ़ा है उसका कारण भारत के एक्सो चालिस करोड लोगों ने एक्स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बनाई, तो कोई भी भरोसा करें गा यहाँ, इस सरकार के पास mandate है, मिली जुली सरकार पर कोई भरोसा ही नहीं करता है, और इतना बड़ा देख, ऐसे थोड़ा चल सकता है, लेकिन आज देख की राजनिती ऐसी है, कि कोई एक पार्टी कितने ही बहुमत से क्यों ने जीते, उसने रीजनल एस्पिरेशन्स को ओन करना ही होगा, और इसलिए हमें पूर्ण बहुमत मिला, फिर भी हम सरकार NDA की बनाते हैं, NDA के साथियों को लेकर की बनाते हैं, क्योंकि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनिती उजवल भविश के लिए, देश के लोगों के एस्पिरेशन इसलिए, रीजनल एस्पिरेशन को उतना ही रिस्पेक्ट देना चाहिए, उतना ही हिस्सा देना चाहिए, और ये करेक्टर NDA ने डेवलप की आए बhesiaगती जन्रता पार्टे ने करके दिखाया है आपने रीजनल इस्प्रेशन की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे एक सवाल और जिससे पहले क्यों सपर आते हैं, ओपोजेशन की सारी पार्टी जराहूल गांधी कॉंग्रे सब ये कहते हैं कि मोदी जी ये जो है मैच फिक्सिंग कर रहे हैं इस चुनाव पर, उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिना आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं, क्या क मेरे होम मिनिस्टर तक को जल में डाल दिया था, तो हार को चुनाव जीते जाते हैं, तो ED, CBI का काम तो इतने सालों तो कॉंग्रेस नहीं किया है, वो जीत जाते हैं और इतना बड़ा देश एक मुंसिपाल्ड का चुनाव फिक्स नहीं कर सकते हैं, जरा करके देखो, ये स कि ऐसी बाते करने वालों को आप मिडिया के लोग उनको पूछने के वज़े आपको पूछते हूं, मोदी जी थोड़ा सा, लेकिन एक बात जोटा सा है, मैं मानता हूं पिछले कई दिनों से, इंडी ऐलाएंस के लोग इतने निरास हो चुके हैं, कि अभी उनको बहाने क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी, इसलिए मैं समझता हूं, शायद वो अभी से ये सारे तर्क ढूंड रहे हैं, कि पराजय के तर्क क्या होंगे, शायद उसी कि उनकी इंटरनल एक्सरसाइज आएगे. मोदी जी, दो स्टेट्स अहम है इस चुनाव में, एक है करनाटका और एक है महराष्ट्रा, करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई थी विधान सभा के चुनाव में, और महराष्ट्रा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है, तीन पाटि करनाटका लिए नेहा हिरेमत मुर्डर केस, बड़ चर्चेक आए, नेहा खिल्ड इंसाद कामपस, भई पयाद, इवन जीपिन अड़ा जी रच्टु हर हाउस, आप क्या सुच रहे है, यह अभी फोकस शिफ्ट हो रहा है क्या करनाटका चुनाव का फोकस, ऐसे इसी देखिए, नद्दा जी कारकम वहाँ चल रहा था, और इतनी बड़ी घटना घटी थी, और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे, वो कॉंग्रेस के थे, उसकी बेटी की हत्या हो गई, तो हमारा क्या, यह हमारे समस्कार नहीं है, नहीं हमारी सोब्स्टु है, नहीं हमार होच है, और एक मानविय सम्वेदना का भिषय है, और मैं मानता हूँ कि अच्छा हुआ रगदेख जी ने इतनी चुनाव कि आपाधापी मैं भी, उनके स्वांतुनाना देने का प्रयास किया है, यह पूरी तरह मानविय वहवार है, मैं भी, अब मुझे मैं बताता हूँ क कि साहिए कुन सा चुनाव मुझे आप नहीं है, लेकिन राहुल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गड़बर हुआ, तो मुझे पता चाला तो मैंने तुन तुन को फोन किया, मैंने का भे आपको कुछ धिकत कुई है, क्या हुआ है, यह हमारा करता भी मनता है, मैं एहमद पतेल से, वो सारे लोग उनका हेलिकॉप्टर एगनम से क्रैश कर गया, मुझे पता चाला, मैंने तुन फोन किया, मैंने का मैं यहाँ से आपको एर अबुलन भेलता हूँ, तो एहमद भी मुझे का नहीं है, अभी बेलकुल हम लोग सरामत है, यह बाठीक है, हेलिक को लुक्षान हुआ है, लेकिन हमें कुछ प्रकलिब नहीं हुई है, एक बार सोनिय जी काशी गई ती एलेक्शन कम्पेंड में, और वहां उनको तब यह जिगनम खराब हो गई, तो मैंने तुन यहाँ से सब को भीजा, मैंने तुन देखो क्या मामला है, यह का हवाई जा दोन को, तो यह एक तो मेरे समस्कार भी है, और मैं मानता हूँ कि यह राजनेती से परे होते हैं चीजे, तो मेरे लिए किसी कभी, किसी भी परिबार में आप परती आ जाए, यह हमारा राजनेती से उपर उठकर के ही वहार होना चाहिजी है. Regarding the guarantee schemes, in Karnataka, Congress promised five guarantees and they, after coming to power, they delivered that one. They, as per their promise, they are delivering that one. Now, whereas in BJP, BJP is more in the last election, you lost there, only 66 seats you able to win there, BJP able to win there. Now, again, Yadropa Ji's leadership and his son's leadership is more focused on the focus. Because of this, in BJP, there are a few people who are disappointed in the world. Actually, in your mind, how can you do BJP in Karnataka now? Number one, the people of Karnataka are working in Karnataka. कि हमने इतनी बड़ी गलती कर दी, इनको बिढ़ा दिया, तो जन्समर्धन नमारा कम नहीं हुआ है, जन्समर्धन नमारा बड़ा है, लेकिन इन्होंने इतनी कम समय में है, C.M. कौन, अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए, शपत हुआ है C.M. का लेकिन सैटल नहीं हुआ है, अपने आपको C.M. मानने वाले लोग बहुत है उसमें, आप कानून में होस्ता देखिया, चर्मरा गई है, बंबलास हो रहे हैं, हत्याएं हो रही हैं, आर्थिक स्थिती पूरी तरह कंगालियत के स्थिती में हैं, बादे तो बड़े बड़े करती हैं और फिर टैंग लगाएं, ऐसा होगा तो ये मिलेगा वैसा होगा तो मैं मिलागा, मतलब आप जनता के साथ दोका भी कर रहे हो, जब हमने कहाँ कि भी हम इन लोगों को आईश्मान काड देंगे, बालब देंगे, फिर इवचेन बट लगा अगर हो बहिमाने नहीं नहीं करी अभी पहे हम सपतर साल से उपर के किसी भी वर्ग के वेक्ति होंगे इनकोड़ाइश्मान काड देंगें बालब देंगे, आप में यह उम्मत हो इसी है, उन्होंने किसानों की जो योजना थी, उरद कर दी, किसान सम्मान ने थी, कोई कारण नहीं है इस प्रकार से करना का, आप बता, आप कोई सोच सकता है, जब बैंगलूरू, दुनिया में हमारा बहुत बड़ा, देश की इजद बढ़ाने में ब आपने देखते ही देखते ही इसको टेंकर हब बना दिया, और टेंकर में भी माफिया सही चल रही है, पानी के लिए लोग तरस्व हैं, अगर यह जो हालत हुनोंने कर दी है, अब युवाओं के स्कॉलर थी, आपने संख्या भी कर दी, एमांट भी कम कर दी, यहने एक के ब मांगा उन बुद्धों को आप बोट देनी पर रहे हैं, अचा डेप्री सीम वो अपने भाई के लिए बोट माम रहे हैं, और वो खुद सीम बन सके, इसलिए सब खेल खेल रहे हैं, वो सीम से हटे इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं, जहां तक भारतिय जनता पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने वाले जोगा है, भले मेरी टीम ने मोदी को आगे किया, लेगे मेरी पूरी टीम काम कर दिये जी, उसी प्रकार से ये दूरभपा जी हमारे वरिष्टर नेता हैं, लेगे काम पूरी टीम कर रहे हैं, और टीम महनत करती हैं, लोगो को बिष्वास भी है और हम आगे बढ़ रहे हैं The second phase selection of Karnataka there is the the in nation it is the third phase but for us in Karnataka it is the second phase selection for 14 seats there is the northern part of Karnataka majorly drought hit places are there now regarding this drought already Congress is claiming that we went to Supreme Court now central government is forced to give a rightful compensation what's your opinion Deke Siddhara में है कि जे पुराणी सरकार थी और वहां drought था उसमें मैंने खुद के ने उनकी पुरी टीम को यहां बुलाय था जा प्राइमिस्टर मैंने उनकी टम में इनको बुलाय था बैट करके मैंने का भाई पहले हम जल संचे के योजना हमाने बनानी चाहिए अब जहां तक State Disaster Relief Fund का सवाल है हमारी सरकार ने पहले ही जो केंदर का हिस्सा होता है वो उनके यहां बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है हमारी इंटर मिनिस्ट्रेल टीम उसने भी प्रभाविक शेत्रों में जु नियम है पद्दद ही हो जो हमने नहीं बनाई कई दसकों से हैं उसकी अनुसार वो टीम वहां गई है जाकर के उसने सर्वे किया है और हर बाराचा होता है जैसे मैंने हां गुजरात में भूकम अब ये सारी प्रोसेश चली आचार सहीं ता आ गई तो हमने एलेक्शन कमिशन को गांग भी है हमने विशह है हम इसको जैसा ही आप परमिशन देंगे हम देना चाहते एंडी आरफ के तहट अब राश्य रिलिज भी कर चुके है उस नियम के अंतर कर मोदी जी थोड़ा आरे में बाद चीत करना चाहते है नमस्कार महराश्टर में बचाना है जो आपने 2019 में जीती थी लेकिन इस बार महराश्टर में पूरी खिचड़ी बनी हुई है शिवसेना और NCP टूटी है उनके दो पार्टनर आपके साथ है जो दो गूठ है आपके साथ है क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ या उनके पक्ष में आप कोई एक सींपतिकी लेहर देख रहे है दिखे पहली बात तो मैं महराश्टर के सभी लोगों को मे बहली अच्छी बात है कि मैं अलग से महाराश्टर के भीशेगो लेकर आप से बात तरह हूँ अब देखिए ये बात सही है कि वहां लंबे अर्शे से मिली जूली सरकार चलती है बिलास राव देश्मुक थे तब से लेकर का आप देखिए ईवन शरत पबार भी जब मुख दुरभागे रहा है कि लंबे अर्शे से पांच साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है एक भी वेक्ति पांच साल मुख देवेंदर फड़नवीस पहले वेक्ति थे लंबे अर्शे के बात जो एक पूरास कारकाल मुख्यमंत्री रहे है और पूरी सरकार बेदाग र आप सिंपती हमारे साथ होनी चाहिए है कि जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़े हैं जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़कर करके महाराचा के लोगों से भोट महागा लेकिन मुख्यमृत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्वकांख्या के कारण और उसमें अहंकार भर इसके कारण आपने बारासाब ठाक्रे के जमाने से बनी बनाई जोडी को दोका दे दिया और उसका लोको गुस्टा है बीजेपी के प्रती सिंपत्य है दूसरा शिवसाना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसीपी के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ वो साफ साफ दिखता है कि जब आप अपने परिवार के लोगों को ही प्राक्किता देते हैं और बाक्यों को नहीं देते हैं, तो कभीने कभी तो कठेड़ा होती है सरद्राव के घर में जो मुसीबत है, उरके पारिवारी जगडा है बतिजा समाले कि बेटी समाले यहां भी इनका जगड़ा यही है कि और कोई सक्षम नेका उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जैसे यहां एक परिवार में कॉंग्रेस के चल रहा है उस पर तो वो जगड़ा उनका है जी और मैं मानता हूं हमारा देश इस प्रकार के पारिवारी जगड़ों के परती नफरत करता है सिंपती नहीं करता है तो यह बिलकुल ही आप सिंपती सब्द लेकर के सिंपती दिलवानी के अगर कोई कोशिश करता है तो मैं समयता हूं वो भी फेल जाने वाली है लोग नफरत करते हैं लोग ऐसे चीजों को स्विकार नहीं कर सकते हैं कि यह तुमारे घर तो गुष्सा है तूसरी बात है जहां तक आज सिंदी जी के नेतुरूत में जो सरकार चल रही है भारती जनता पार्टी का ज्यादा सीटे होने के बाद में त्याग किया है त्याग महाराष्टा की भलाई के लिए किया है कुछ लोगों को लगता था कि हम सीएम बनना चाहते नहीं बने महाराष्टा की जनता को अमने कन्विंस किया है कि हम महाराष्टा के लिए जीते हैं हमारे लिए नहीं जीते हैं और इस चुनाव में ये सिंपती हमारे पक्ष में है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमंत्री सफ खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारतिय जन्रता पारटी सिर्फ और सिर्फ महराष्टर के उजवल भाविश के लिए और मैं मानता हूँ हमारे देश में बंगाल बरबाद हो गया कौलकता एक देश एकनोमिक को टायू करता था लेकि महा इस प्रकार के उठा पक्तर के राजनीते ने बरबाद कर दिया बिहार और उत्रप्रदेश अस्थिर्ता के राजनीते ने तभा करके रख दिये थे महराष्टर को इस आलत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश के आर्थिक राद्धानी है हमें देश हित्वे भी महाराष्ट में मजबूति के साथ आगे बढ़ना चाहिए और यह बाप हम महाराष्ट के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महाराष्ट की जनता बहुत पोजिटिव रिस्पॉंद रही है महाराष्ट में बीजेपी शिवसेना और एंसेपी की महायूति बनी है लेकिन इस चुनाव में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है यह महायूति पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता मु वहाँ सीटे तैनी हो पा रही है वहाँ नहीं हो पा रहा है वहाँ पैरलल चुनाव लड़े जा रहे है इस बाजू तो ऐसा ही बिजवादू चल पड़े हैं लोग मिल जुल करके सीटे तैकर करके चल पड़े हैं और वैलिन एडवांस कर दिया है सिवसेना बीजेपी और एक तीनों ने इसको कर लिया है, सामने जो नकली पार्टियों का मेलाब मेलाब है, वहाँ नहीं हो पा रहा है, उल्टा है है, कितनी सीटे देखते हैं आप भारेश में, पिछली बार एक तालिस आई थी इसलिए पूछ रहा है, हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं, बोड भी बढ़ेगा, सीट भी बढ़ेगी. मैं उनका आधर करता हूँ, आज भी करता हूँ, और मैं मानता हूँ सार्वजनिक जीवन में, लंबे अर्षा तक जिन जिन लोगों ने काम किया है, हमारे साथ रहे, न रहे, हमारे विरूद बारे, वह अलग बात है, इसका मटलब यह हुआ, कि जिसके अंदर वो पुतीन क को देखते हैं, उसकी सरकाँ से एवोड लेकर के वो गर्व कर रहे हैं, यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है, लेकिन वो गर्व कर रहे हैं, जहां तक मेरी पार्टी की सोच, और व्यक्तिकर तुप से मेरी सोच, अब देखे हमने भारत रत रत दिया तो किसको दिया, प्रणो मुकर जी, नर्से माराओ, चोधरी चौनांसी जी, करपुरी ठाकोर, और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं क्या, मधिजी अप इनको क्यो भारत रत रत दे रहे हैं, सब को लगता हैं, यह दूठा, इनने उसके आधारपड़ी होता है, आप प्रणो मुलायम सेंग जी, असम के तरून गोगई जी, पीए सांगमा जी, जमीर जी, एसम कृष्णा जी, आप देखी जी, सारे लोग हैं, दूसरी पार जोगे हैं, हमनों को पद्ब दिया, हम पद्ब देते उनको अपने अपने देश का है, दल का नहीं है, यह मोधी की पर्सनल पॉपर्टी नहीं है, यह भारती जन्तापार्टी का उस पर कॉपिराइट नहीं है, तो मैंने पूरा पद्मपुरसकार, तो मैं मनता हूं कभी, अगर आप स्टोरी चलाएं, मीडिया के लोग इंट्रेस करें, भारत में प इस भात की होनी चाहिए, कि आप बहुत बड़े सोच वाले लोग हैं, कि आप ऐसे ऐसे नेने करते हैं, यह क्वेस्टन नहीं होना चाहिए, कि आपने उनको क्यों दिया, नहीं देने के बाद यू, उन्होंने ऐसा स्टेक्मेंट, यह शर्ती थोड़ा होता, कि मैं पदमा देता हूँ, मेरे लिए चूप रहना, यह को एगरिमेंट थोड़ा होता है, यह गिव औन टेक्ट फार्मुला नहीं है जी, मोधी जी थोड़ी सी बात उत्तर प्रदेश की करते हैं, सबसे बड़ा प्रदेश है, 80 सीटे वहां से आ रही है, क्या इस बार आप लोग 2014 का रिकार्ड तोड़ पाएंगे, 70 सीट लाएं थी BJP, 73 इंडिये, इस बार अगर देखें तो अखिलेश और राहूल सांत में चु इस इस में आप इस चुनाओ को कैसे देख देखते हैं? राहल जी आप जितने गर्व से सब लाएं है और मॉतरे ऐसे चार बार ब Wars रहें कम अर्त्र ऐपरिवार को को ऊतारना पड़ रहा है यह मजबूरी है यह उंका मुल और से स्था ministrain you can फैमिली मेंबर के लड़ना फैमिली मेंबर के लोगों के लडवाना यही खेल है अच्छे यह पहले इखटे नहीं है यह भई पहले भी खटे आ चुके हैं बार बार इखटे आ चुके हैं लेकिन उत्रप्रदेश की जनता को अपना भविष्च क्या है उसकी समझ पूरी है औ और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था कि आज उत्तरप्रदेश की और देश का हाल ऐसा है कि बड़े बड़े नेता लोगसभागे मैदान से भाग रहे हैं राजस्पाग रास्ता खोज रहे हैं और हुआ ऐसा ही है बड़े लोग ने चुनाव लड़ने के लिए तयार कुछ बचेगा नहीं हुदा कुछ रहे हैं दो हजार चौदा से बहतर परफॉर्मेंस हो उनका कुछ बचेगा ही नहीं है एक सवाल और आप इसका पाट जवाब दे चुके हैं इसलिए मैं उसको संक्षेप में पूछूँगा ओपोजेशन कॉंग्रेस सब आपके पीछे क ने की थी कि 25 नेता जब ऑपोजिशन पार्टी से बीजेपी की तरफ आ गए तो उसमें से 23 लोगों के उपर से जो है इस तरह के केसे को या तो ठंडे बस्ते में डाल दिया गया या डॉप कर दिया गया इस बारे में पहरे बात है एक भी केस डॉप नहीं किया गया है जो अधालत कहे कि वही होगा हम कोई दिर्णे नहीं के स्वातंत्र है दूसरी बात है पॉलिटिकल लेडरिशिप के केस कितने है भई अगर इन संस्थाओं का जन्म इसी काम के लिए तो काम नहीं करेगी या और अधालत इतनी बड़ी है जी किसों के जमाने दे जरी है जरी है कि अधालत तो अधालत देखती होगे नहीं और ब्रस्टाचार के मामले में हम कम से कम उसको लाइट नले जी सच पुछ में देश में चर्चा हूनी चाहिए कि कि पहला एक जमाना ऐसा था था प्र आरोप लगता था तो भी हल जाते थे आज गुना सिद्ध हो चुका है सज प्रश्टाचार के फोटो निकल आए हो आप ब्रस्टाचार का महिमा मन्नन कर रहे हो इस देश में यह अलोचना का विशय होना शेए ब्रस्टाचार को निउ नॉर्मल के रूप में ट्रिट नहीं करना शेए वरना इज देश का बहुत दुक्सान हो है यह समाल बीजेपी देश के लिए ठीक नहीं है कापिसके नु नॉर्मल बना दे और मैं देख रहा हूं देरे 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 असा वातान बनाया जा रहा है तो चलता रहता है यही तो गरीब आद मी मर रहा है जी हमने कैसे भी करके इससे देश को मुक्त करना चाहिए रिजॉल्वना चाहिए का वो नहीं बड़ाई जी और मैं तो मानता हूँ देखिये मैं मैं कुझो कोशिस कर रहा हूँ एक है सिस्टेम को पॉलिसी डिवन बनाओ टकल नोजी को भर पूल लाओ आज हमने पहले प्रदान मंत्री कहते थे एक रुपय जाता है पंदरा पैसे पहुंचता है आज मैं कहता हूँ एक रुपय जाता है पूरे सौ पैसे पहुंचते है डारेक बैनेटिवेट टांसपर क्यों सिस्टेम को सुधार हूँ हमने जैम पॉर्टल बनाया को करुप्शन को कम करने इस दिशा में बहुत बड़ा कदम है जी दूसरा समाज को भी जगाओ समाज को भी आदत तालोग भी ब्रस्टाचार बुरा है किसी भी इस तरफ पर ब्रस्टाचार से मुंकर रहा है और देश में वह वातार बन रहा है पॉलिटिकल लोगों को डर नहीं है और मैं मानता उसमें कुछ मात्रा में ये जो सिर्फ हमारा विरोध है इतले उनका समर् कर देना ये शोभा नहीं देता है आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये आर्टिकल 370 कुरत किया CAA को लेकिया है मगर ऑपोजिशन लीडर्स इस कैम्पेन में सब कह रहे हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को जो है CAA को रिपील कर देंगे ममताब ए कौन काम है वो सब पता है वो कभी ऐसी बात बोलेंगे क्योंकि ये उनके अधिकार खित्र का विशय ही नहीं है अगर मोदी भी राज्य का मुख्यमंत्री होता है तो नहीं कर सकता है इसी जो भारत सरकार के विशय हो भारत सरकार करेगी जो राज्य सरकार के विशय होते हो लेकिन जन्ता को मुरग बनाने की फैशन होगी है, जन्ता को अंदेरे में राकर इसलिए भुछ भी बूलते रहते है, दूसरी बात है, मैं चालेंज करता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी कल प्रेस कान पर करकर बताते हैं, कि हम 370 बाप इसलाएंगे, क्योंकि 370 हंटने के बात, यह लोग समीधान की इतनी बिड़ी बाते करते हैं, बाबसाब अमबेर कर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं, हिंदुस्तान में बाबसाब अमबेर का समीधान पूरे देश में लागू नहीं हुआ था, जम्मू कश्मीर में 70 साल तक भारत का समीधान नहीं लगा है, यह हमने आकर के बारत के समयधा, और वहां दली तो पहली बार आरक्ष्रम मिल रहा है, वालमी की समयध वहां रहता है, वहां पहली बार आरक्ष्रम मिल रहा है, यह सब क्या बाते करते हैं जी, और उनकी हम्मत है क्या, वो पेस कॉनफरन्स करके बोले, कि हम 377 फिर से वाप तो लोग चकित रह गए थे, लोगों को उमीन नहीं थी कि आप 18 सीट लाएंगे, इस बार आपके एक नेता ने कहा है कि 36 सीट आ सकती है, राजनाच जी ने मुझसे इंटर्व्यू में कहा था कि 36 सीट आ सकती है, कैसे देख रहे हैं इस वक्त माहूल को? तो देखिए जहां तक लोगों का चकित वाला जो आप कह रहे हैं, उनका प्रॉब्लम ही है कि मुझे दस साल हो गए, अभी भी मानने को तयारने कि देख की जंता ने मोदी नाम के किजी व्यक्ते को प्रधान मुंत्री बनाए, तो ऐसे एक जमात है, जो देश के मैंडेट को स कि लोगों को किसा सब पर कहा है, मैं मालदा में था, मैंने जी बहरान था, कितना बड़ा चबर जस्त वाहम माहूल था जी, अब जनता जनादन का विस्वास बन रहा है कि देश में एक स्थी मजबूत सरकार है, बंगाल में भी उसका परनाव अच्छे मिले, और T.M.C. के स जनता के पाद तो मतादिकार है, उस इस अबना गुसा निकालेंगे, तो गुसा निकलना बहुत स्वाभाविक है, आपने देखा हुआ को नोटों के डेर, क्या कभी आपके टीवी वालों इतने सारे नोटों के डेर कभी पकड़ गई देखा था, पिछले पुछ सालों में लगातार 50 करोड के डेर, 300 करोड के डेर, 500 करोड के डेर, 200 करोड के डेर, देश चौक गया है जी, आप कितना इसको दबाने कोसिस करो, लेकिन देश के दिल दिमाग में स्थीर हो चुका है, ये लूट लूटने वाले लोग हैं, तो इस बार जीत और बड़ी होगी, पर केंडर में हमारा समर्थन के अधा है ता मुद्दो के आधार पर और ऐसे बहुत से दल हैं, जो मुद्दो के आधार पर हमें समर्थन देते रहे हैं, तो बीचर्ड का हमारा नाता वोडा, राज्य के अंदर हम बिलकुल, उडिशा की पूरी असमeता करता मो रही है, और मैंनी मानता को उडिया के लोग अब यह लंबे अर्शे तक इसको सहन कर सके इतने सौंसाधन है जी आज उडिशा देश का रिचे स्टेट मन सकता था जी रिचे स्टेट लेकिन क्या अहलत बना के रखिए तो अब उडिशा की सामान ने मान भी के इंदे एस्पिरेशन साह और मुझे लगता है कि हमें सेवा का मोका मिलना चाहिए हम उडिशा को कहां से कहां पहुचा कर देंगे उडिसा से बात बिहार की भी करते हैं, बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस आपका गड़बंदन उनके साथ है, उस गड़बंदन के साथ लड़ रहे हैं, कैसे देखते हैं, पिछली बार 49 सीटे थी आपकी 40 में, क्या इसको रिपीट कर पाएंगे? पहले एक तो हम चुनाओ एसेमली का साथ लड़े थे, बाद में हो कहीं गए, फिर बापीस आए, तो हम जो जनता का मैंड़ेट है, उसके अनुसार साथ में है, जहां तक जन समर्थन का सवर, तल में बिहार में ही था, जो जन समर्थन में देख रहा हूं, इतनी गर्मी में, क कोई पैंडान नहीं कुछ नहीं है, और लाखों लोग जिस प्रकार से इस बात से जुड़े हुए है, बस साथ देख रहा हूंचे, कि बिहार में पहले हम एक तो साथ हार जाते थे, शायद इस बार एक भी नहीं हारेंगे, चालिस में चालिस, एक भी नहीं हारेंगे, आप में बहुत इलेक्शन देखे हैं, आप गुजरात में लंबे समय रहे हैं, ये आपका तीसरा चुनाव है, सेंटर में, मैंने देखा है कि समय समय पर चुनाव चुनाव से आप पर पर स्नल अटैक अक्सर होते जाते हैं, कहीं पर कभी बोला जाता है, मोदी को गोली मार जाता है, सर फोड़ दो, अभी हाल फिलाल में राहूल गांधी ने भी आप पर कुछ आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं, जो कि परस्नल अटैक के तौर पर उनको भी देखा जा सकता है, ये ऐसा मोदी के साथ क्यों होता है? तौर फैल मोदी के साथ क्यों हो रहा हैसा क्यों जवाप पर पास नहीं है, लेकिन ये सवाल मोदी को क्या पूशना चहिए, ये सवाल इस देश में क्रचा का हो अचेहिए, कि सारवजियन एक जीवद में है, आखर मोदी का गुना है, तो पी-म बना वही गुना ये अगभ लिभाब आप जो भी गाली देते है प्रदान मंटर को देगे मैं आप अब प्रदान मंत्री गो इस प्रकार से सर फोड देंगे याłości साने सो कभी है और मैं हरान हूंु जी भारत के राष्षपगी पर पि किस प्रकार का कटा किया गया था शरमा है इस प्रकार दिवाशा का प्रोग किया था मैं हमेशा मानता हूं जी मद्दाता ही मेरा परिवार है देश ही मेरा परिवार है और मैं सकारत में जा रहा हूं लेकिन जो ऐसा कर रहा है उस पर तो मैं आप लोगों पर छोड़ता हूं तो अज़ा ने जो ज़रूवत थी, उनको मैं ड्रेस करना चाहता था, मैंने उद देशा में काम किया, और उस समय देश के इंदर एक निराश्य का बातावन था, सरकार के पृती नफरत का मातावन, ज़ सरकार याने निकमी, मुझी विस्वात बर्ला था, मैं उस पर काम किया बजबुतिल आया, जो दूसरा कारकार था, तो मैंने कुछ परणाम दिखाए, लोगों को विस्वात भर दिया, हम आगे बढ़ सकते हैं, हम दुनिया के अंदर एक कांफिड़न्स लिवर आया है देश में, वो कांफिड़न्स एक बहुत बढ़ी तागत है, अब आगे जो अतासा में से विस्वास में परिवर्तित हुआ, हाकांख्षा में परिवर्तित हुआ, जो एस्पिरेशन के अंदर परिवर्तित हुआ, अम मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाशक्ती बना रहा है, लिकि ये, जब मैं ग्यारा से पांच पर लाया, उसी की कंटिनुटी है, युमें पांच पर लो बिनिकामा और तीन वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता है, तो पहले मनमौन सिंग की जमाई पर ग्यारा तक थे, हम जोड लगा करके पांच पर ले आए, अब जोड लगा करके तीन पर ले जाएंगे, तो हम हर चीज में कंटिनुटी करना चाहते है, अब जैसे बिजली है, हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ्यान चला है, बिजली पहुंचा दी, अम मेरा लक्ष है, पीम सिर्व की गर्व योजना और जीरो बिजली बिजली, और मैं हर घर पर सोलार सिस्ट्म लगे, और मैं सिरफ बिजली का बिल जीरो चाहता हूँ तीन चीजे चाहता हूँ, एक हर परिवार का बिजली का बिल जिरो हो, दूसरा अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे, कमाई करे, तीसरा जमाना इलेक्टिक वहिकल का आएगा, मुझे आतमे निर्फर होना है एनर्जी के सेक्टर में और इसलिए मैं चाहूँगा जो इसके पा जाए और सोलार से हो जाए, मतलब आज उसका जो ट्रांसपोर्टिशन का महिने का हजार दो हजार रुप्या खर्चा आता है, वो भी जीरो हो जाए, ये त्रीवीत बेनिफिट नागरीक को और देश को परियावन का मेनिफिट, देश को आज पैट्रोलियम इंपर्ट करना जो अर्बो अर्बो डॉलर जा रहे है भार, वो बंद हो जाएगा, तो मल्टीपल बेनिफिट वाला योजना, अब जैसे स्टार्टर फब, मैनुफेक्ट्रिन हब बनाना है मुझे, इनोवेशन हब बनाना है, यानि मैं एक बिलकुल नए अरिया पर देश को ले जाना चा में क्या करना क्लियर है, 2047 में विक्सित भारत बने क्लियर हो, इतलिए मैं कहता हूँ, 24 by 7, for 2047, ये मेरा मिजाज आए, इस पर अलग से चर्चा करनी पड़ेगी आपको हमारे ग्रूप में से, आज विलास मुझ से सुबह एक सवाल पूछ रहे तो मैंने का आप मोदी जी स आपने आपकी पूरी हियात्रा में बहुत सारी कठीनाय का सामना किया है, ऐसी हालत में भी आप टफ डिसिजिएन लेते हैं, एक कैसा कर पाते हैं? कि मैं तब डिसिजिएन पगे नहीं लेता हूं कि मैं सही डिसिजिएन लेता हूं कोई तब डिसिजिएन होता है, सही होते हैं, किसी को तफ लगे, किसी को नहीं लगे, सहब सबता है, लेकिन फुर्ण भी मैं सोचता हूं कि सब कैसे होता है, जैसा आचरज आपको होता है, म युझे जो कुछ भी है उनको इश्वरी शक्ति करवा चाहिए और उश्वरी शक्ति कर्वा रहता हुं इस अब हम चोई पर्मात्मा कि देन है, पर्मात्मा नहीं मुझसे कुछ कामे लिद लाग किया है किसी परपर्च के लिए परमात्मा ने मुझे भेजा है और इसलिए मैं यह जो बागी तुफान चल रहा है उससे बहुत परे रहता हूं लेकिन इस तुफान में शांत कैसे रहते हैं मुझे उससे परे रहता हूं मुझे शायद परमात्मा ने यही रह दिखाई है कि तुम उन चीजों में मतूल जियो तुझे कोई बड़ा काम करना है, तुम अपने काम में लगे रहो तो परमात्मा का निर्देश है, परमात्मा की इच्छा है, परमात्मा की युजना है और शायद यह उसी का मैं एक निमित तो कुछ है, इसी जो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं, को आपका शडूल मिलता है, आप इतना ट्रेवल कर रहे हैं, दिन में पांच, चार, छे, रहली वो भी कोई इस प्रदेश में, तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में, तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं, कौन सी ऐसी शक्ती है, जो आपको यह दृड़ संकल्ब दे रही है, आगे बढ़ने का, पहली बाप तो मैंने कहा ना, कि यह मैं नहीं कर रहा हूँ जी, यह इश्वर ने ताय किया हुआ है, इस वर ने मुझे शायद इसी काम के लिए बेजा है, क्योंकि मैं जिस परिवार में पारा हुआ हूँ जी, मेरी माने कुछ पड़ी लिखी नहीं ती, जो स्कूल नहीं देखा था, मेरा कोई पोलिटिकल बैक्राउंड नहीं है, और इतने ओगड़ा देश, इतना कामी इश्वर नहीं करेंगा, तो कौन करें क्या करा है, और मेरे लिए दो इश्वर है, एक जिसको हम देख ही पाते हैं, और दूसरे वो जो जनता जनार्दन है, और जनता जनार्दन को भी इस्वर का ही रूप मानता हूँ और दूसरा परमात्मा के परते मेरी अपार्स रद्धा है, शायद परमात्मा ने मुझे इस काम के लिए भेजा है, जन्ता जनरार दिन ने आशिरवाद भी है, शक्ति जहां तक मैं काम क्यों कर पाता हूँ? मैं, मैं मेरे लिए जिता नहीं हूँ, मैं मेरे लिए जन्मा हूँ, तो मेरे मन में हमेशा रहता है, कि मुझे जितना समय मिला है, उसका पल पल, मैं देश के कामा हूँ, जहां तक मैं दोड़ता हूँ, मैं मुझे लोक तंत्र है, एक बहुत बड़ा उत्सव है, फेस्टिवल इस जनता जनादन के दर्शन करने का अफसर है जिए हमें मुका लेना चाहिए चितना जनता जनादन के दर्शन करना चाहिए लोक्तंत्र का एक उत्सम है जिसमें समवाद होना चाहिए जितना ज्यादा तो मैं इसको एक जैसे हम घर में कोई बड़ी पूजा करते हैं कैसे इन उस भाव से वे चलता हूँ, लगा रहता हूँ उनमे, खब जाता हूँ, ठकता नहीं हूँ, भगवान को देख के आता हूँ. मोधी जी बहुत बहुत दन्यवाद आपका अपने अपने समय, इतना समय निकाला, आपके नाड़े की तरह इस बार हमारा भी एक नाड़ा है, अगली बार, अगली बार, सिर्फ न्यूज एटीन पर आठ बहुत बहुत बहँत दन्यवाद आपने आमनोंकों समय दिया, चलिय बहुत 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 थानिवाद, सग्ड़ानमादे नमस्कार